हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं Naseem Ansari Sir आप सबका स्वागत करता हूं। स्टूडेंट देखिए, यहां पर जमशेदपुर से एक रिपोर्ट छापी गई थी अखबार में, जिसमें देखिए ये लिखा हुआ है कि जमशेदपुर के किस कॉलेज में कितने एडमिशन अभी तक हो चुके हैं। तो देखिए, देख सकते हैं यहाँ पर आ, मुझे भी कुछ लोगों ने पूछा था counselling छब्बीस सत्ताईस तारीख के आसपास में कि सर आपको क्या लगता है कितने एडमिशन हुए होंगे। तो मैंने भी बताया था कि गवर्नमेंट और सेमी गवर्नमेंट को छोड़कर जनरली प्राइवेट कॉलेजेस को देखा जाए तो पंद्रह बीस एडमिशन हुए होंगे, सौ सीट में से पंद्रह से बीस ही फिल हुए होंगे, क्योंकि हर एक आदमी सोचता है कि मैं जिनका जिनका प्राइवेट कॉलेज मिला है वो लोग चाहेंगे कि मेरा सेमी में हो जाए, जिनका सेमी में हुआ है वो चाहेंगे कि मेरा मेरा गवर्नमेंट में हो जाए, जिनका गवर्नमेंट में हुआ है वो चाहें कि मेरा इस वाले गवर्नमेंट में हो जाए, मेरा यहाँ नहीं मेरा वहाँ होना चाहिए, इस तरह का। ठीक है, ट्राई हमेशा करना चाहिए, सही बात है। तो आप लोग भी फ़र्स्ट राउंड में यदि अपने कॉलेज से सेटिस्फाई नहीं है तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिए सेकंड counselling के लिए। ठीक है, सेकंड के लिए ट्राई कीजिए, थर्ड में भी ट्राई कीजिए। ठीक है, ज़रूर आप लोग कोशिश कीजिएगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है सभी कॉलेज के बारे में, यहाँ पर बताया गया है कि किस कॉलेज में कितना एडमिशन हुआ है, किस कॉलेज में कितना नामांकन हुआ है, कॉलेज का नाम दिया हुआ है और कितने सीट है और नामांकन के बारे में। तो जमशेदपुर विमेंस यूनिवर्सिटी में देखिए 200 सीट है, 200 सीट है, जिसमें से 59 एडमिशन अभी तक हुए हैं। कोऑपरेटिव कॉलेज में 100 में से 55 एडमिशन हुए हैं। इसके बाद बहरागोड़ा कॉलेज जो है, बहरागोड़ा में सौ में से 54 एडमिशन हुए हैं। ग्रेजुएट कॉलेज में 100 में से 44, डीबीएमएस बीएड कॉलेज में 30 एडमिशन हुए आउट ऑफ 100, और जामिनीकांत बीएड कॉलेज में 30 एडमिशन हो चुके हैं। करीम सिटी कॉलेज में 28 एडमिशन हुए हैं, ये माइनॉरिटी कॉलेज है। नेताजी सुभाष यूनिवर्सिटी में 14 एडमिशन हुए हैं। एमबीएनएस इंस्टीट्यूट में 13 एडमिशन हुए हैं और विवेकानंद बीएड कॉलेज में अभी तक 12 एडमिशन हुए हैं। लेकिन देखिए प्राइवेट कॉलेजेज में देखिए गवर्नमेंट सेमी गवर्नमेंट के गवर्नमेंट के कंपैरिजन में जो प्राइवेट कॉलेजेज हैं उसमें बहुत ज़्यादा फीस का अंतर है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि यदि सपोज आपके एरिया में आप जिस डिस्ट्रिक्ट के हैं, यदि आपके एरिया में मान लीजिए बहुत ज़्यादा बीएड का फीस बहुत ही ज़्यादा है, तो आप फिर आप ट्राई कीजिए कि किसी दूसरे यूनिवर्सिटी के कॉलेजेज को अप्लाई करने के लिए, ताकि आपको बीएड का फीस कम लगे। जैसे कि बोकारो का मैंने पता किया, धनबाद का भी, धनबाद और बोकारो में जो बीएड का फीस है काफ़ी कम है। बोकारो के कुछ कुछ कॉलेज में मैंने इंक्वायरी किया तो वहाँ पर डेढ़ लाख फ़ी है। ठीक है, ओनली डेढ़ लाख है, वन पॉइंट फाइव। ठीक है, तो आप पता कर सकते हैं बोकारो के कॉलेजेज में, धनबाद में भी डेढ़ लाख के आसपास है। रांची के कॉलेजेज में जनरली प्राइवेट कॉलेजेज में एक लाख पैंसठ हज़ार, एक लाख सत्तर हज़ार इस तरह का फ़ी है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि फ़ी में 80 से 1 लाख रुपये का डिफरेंस है। देखिए कहाँ कितने फ़ी है, कैटेगरी लिखा हुआ है सामान्य और ओबीसी का सरकारी कॉलेज में एक लाख बीस हज़ार है, एक लाख बीस हज़ार है, और निजी कॉलेज प्राइवेट कॉलेज में दो लाख बीस हज़ार, एक लाख का अंतर है। एस सी एस टी का देखिए एक लाख रुपया लग रहा है गवर्नमेंट गवर्नमेंट कॉलेज में। तो जमशेदपुर वुमेन्स यूनिवर्सिटी जो है वो गवर्नमेंट कॉलेज के लिस्ट में है और एक लाख लग रहा है उसमें एस सी एस टी बच्चों को, और दो लाख रुपया प्राइवेट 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 में लग रहे हैं, ठीक है। और देखिए लिखा हुआ है कि सरकारी कॉलेज में निजी कॉलेजों की तुलना में फ़ी फ़ी कम है। यही वजह है कि पहले राउंड की काउंसलिंग के लिए जारी जो मेधा सूची है उसमें शामिल विद्यार्थियों में सरकारी कॉलेजों को प्राथमिकता दी है बच्चों ने। हाँ, इतना ज़्यादा फ़ी है कि बच्चे तो चाहेंगे कि मेरा काश गवर्नमेंट में हो जाता, क्योंकि पॉसिबल नहीं है। मुझे लग रहा है मैक्सिमम बच्चे इसलिए भी बीएड कर पा रहे हैं क्योंकि उनको स्कॉलरशिप मिलता है, या तो स्कॉलरशिप के लिए कर पा रहे हैं या तो गवर्नमेंट कॉलेज में कम फ़ी है उसके लिए कर पा रहे हैं, नहीं तो पॉसिबल नहीं इतना ज़्यादा फ़ी देना। तो यही वजह है कि पहले राउंड की काउंसलिंग के लिए जारी मेधा सूची में शामिल विद्यार्थियों ने सरकारी कॉलेजों को ही प्राथमिकता दी है। निजी व सरकारी बीएड कॉलेजों में फीस की बात करें तो दोनों में एक लाख रुपए तक का अंतर है। अब देखिए पहले राउंड की काउंसलिंग यहाँ लिखा हुआ है कि पहले राउंड की काउंसलिंग पूरी हो चुकी है, लेकिन याद रखिएगा कि 21 से 27 जो था, 21 से 27, 21 से 27 के बदले आप देखिएगा, आप जब अलॉटमेंट लेटर आप डाउनलोड कीजिएगा अभी फिलहाल में, शायद शायद फिलहाल में आप लोगों ने किया है कि नहीं, फिलहाल में जब अभी डाउनलोड कीजिएगा अपना अलॉटमेंट लेटर तो देखिएगा उसमें एक इक्कीस से इकतीस लिखा हुआ है। इसीलिए अभी तक यदि कोई एडमिशन नहीं ले पाए होंगे, फेल हो गए होंगे, सत्ताईस तक एडमिशन नहीं ले पाए होंगे, तो आप, आप एक बार ट्राई कीजिए, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और अपना पहले का जो आपका अलॉटमेंट लेटर है उसको भी रखिए और अभी जो आप अलॉटमेंट लेटर आप फिर से निकालिए तो देखिएगा कि दोनों में आपको डिफरेंसेस नज़र आएगा वहाँ पर डेट का, एक में 21 से 27 लिखा हुआ है और अभी जो निकालिएगा तो उसमें लिखा हुआ है 21 से 31, ठीक है, ये आपको नज़र आएगा। देखिए मैं अभी आप लोग को दिखाता हूँ, एक कैंडिडेट है जिनका अलॉटमेंट लेटर मैंने पहले निकाला था और अभी निकाला है, तो उसमें आप लोग को देखिए मैं डिफरेंस दिखा रहा हूँ कि दोनों में आपको नज़र आएगा। कॉलेज वाले यदि बोलेंगे कि नहीं ऐसा नहीं है सत्ताईस तक ही लास्ट डेट था, तो उनको दिखाइएगा, ठीक है। ये देखिए ये एक कैंडिडेट है, हमारी स्टूडेंट है, जिनका देखिए मैम का मैंने अलॉटमेंट लेटर निकाला था, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर ऑलरेडी आप लोग को दिखाई देता होगा, देखिए ये क्या लिखा हुआ है, एडमिशन शेड्यूल 21 जुलाई से 21 जुलाई से लेकर 27 जुलाई तक 6 बजे शाम तक, 21 से 27 यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। इस कैंडिडेट का मैंने अलॉटमेंट लेटर पहले निकाला था, बट देखिए अभी का इनका मैं अलॉटमेंट लेटर आप लोग को दिखा रहा हूँ, अभी का मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ, आप ही लोग के लिए मैंने ये रखा था स्क्रीनशॉट।
देखिए आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर, इसीलिए आप कॉलेज को दिखाइए, जो लोग एडमिशन नहीं ले पाए हैं मंडे को आप लोग जाइए कॉलेज में और वहाँ पर दिखाइए। देखिए सेम स्टूडेंट का है ना, सेम स्टूडेंट का देखिए मैंने अलॉटमेंट लेटर फिर से अभी निकाला है, कल ही निकाला था। देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, देखिए ध्यान से देखिएगा। एडमिशन शेड्यूल है 21 जुलाई से लेकर 31 जुलाई तक 11:59 पीएम तक, ठीक है ना। तो इसको आप लोग इस तरह से अपना आप लोग भी पहले का अलॉटमेंट लेटर होगा ही, अभी वाला भी आप लोग निकाल लीजिए। जो लोग जिनके जो लोग अभी तक एडमिशन नहीं ले पाए होंगे, मैं उनके लिए बोल रहा हूँ, सभी यूनिवर्सिटीज के लिए, सभी यूनिवर्सिटी, पूरे Jharkhand के जितने भी यूनिवर्सिटी हैं सभी बच्चों के लिए है। ऐसा कुछ नहीं कि इसके लिए कुछ अलग से सर्कुलर निकलेगा कि इस यूनिवर्सिटी वाले बच्चे ले सकते हैं, वो लोग ले सकते हैं, ये सभी के लिए है। हाँ, अपियरिंग के जो बच्चे हैं उनके लिए जो अभी तक सर्कुलर आया है, नोटिस आया है, वो बीबी, बीबीएम के यू के लिए आया है, ठीक है, बीबीएम के यू के लिए नोटिस आ चुका है और बीबी वीवीयू का भी आ चुका है। विनोबा भावे यूनिवर्सिटी और विनोद बिहारी महतो कोयलांचल यूनिवर्सिटी का ऑफिशियल नोटिस जारी हो चुका है कि कॉलेज वालों को इंस्ट्रक्शन दिया गया है बीएड कॉलेजों कॉलेज वालों को कि आप लोग बच्चों का एडमिशन लीजिए, जो लोग अपियरिंग वाले हैं उसके लिए आप लोग, मेरे पास टेलीग्राम में इसका नोटिस भी है, टेलीग्राम में मैंने डाल दिया है, नोटिस भी मैंने डाल दिया है और अंडरटेकिंग फॉर्म भी मैंने डाल दिया है। दोनों का आप लोग प्रिंट आउट निकाल कर आप लोग कॉलेज में जाकर दिखाइए। और ये जो देखिए अलॉटमेंट लेटर है, अलॉटमेंट लेटर भी अपना आप लोग दोनों दिखाइएगा कॉलेज को कि देखिए सर यहाँ पर 21 से 31 मेरा आया है और पहले भी पहले 21 से 27 था जिसको कि चेंज करके यूनिवर्सिटी ने, और आप बोल दीजिएगा, बोलिएगा कि यदि कोई नहीं लेंगे, जो जो बच्चे अभी तक एडमिशन नहीं लिए और सोमवार को लेना चाह रहे हैं, मैं उनके लिए खास करके बोल रहा हूँ, आप डायरेक्ट अपने कॉलेज में जाकर बता दीजिए कि सर यूनिवर्सिटी कॉल किए तो यूनिवर्सिटी से मैसेज आया है, यूनिवर्सिटी वाले बोले जब कॉल किए तो उन्होंने रिप्लाई दिया कि आप अपना अलॉटमेंट लेटर देखिए, अलॉटमेंट लेटर को फॉलो कीजिए, अलॉटमेंट लेटर में क्या लिखा हुआ आप देख सकते हैं, वहाँ पर लिखा हुआ इक्कीस से इकतीस है तो आप कॉलेज को बता दें कि इकतीस लिखा हुआ है, इकतीस तक एडमिशन लेना है, ठीक है, क्योंकि इधर फेस्टिवल भी कुछ हो गए थे, इस कारण से भी बढ़ाई गया है और कुछ भी बहुत सारा रीजन हो सकता है, ठीक है। अब एक बार देखिए इधर ये जो न्यूज है क्या इसमें दिया हुआ है, लिखा हुआ है विवेकानंद बीएड कॉलेज की 100 सीटों में सिर्फ 12 ही एडमिशन हुए हैं, ठीक है, 12 ही एडमिशन हुए हैं और सरकारी कॉलेजों में 50% और निजी में 15% ही नामांकन हुआ है। गवर्नमेंट कॉलेज में 50% के आसपास बच्चों ने एडमिशन लिया है और जो प्राइवेट कॉलेजेज हैं उसमें मात्र 15%, यानी 200 सीट यदि है तो 30 बच्चों ने लिया होगा लगभग अप्रॉक्स में, और 100 सीट है तो लगभग 15 के आसपास बच्चों ने लिया है। लिखा हुआ है विवेकानंद बीएड कॉलेज की 100 सीटों में सिर्फ 12 ही दाखिला हुए हैं और Jharkhand में 136 बीएड कॉलेजों में पहली counselling के आधार पर नामांकन प्रक्रिया पूरी हो गई है। नामांकन की अंतिम तिथि 27 जुलाई थी, 27 जुलाई थी लेकिन 31 जुलाई तक होना चाहिए। देखिए अलॉटमेंट लेटर में लिखा हुआ है, आप लोग दिखाइएगा कॉलेज वालों को।
पहले राउंड के बाद जो आंकड़ा आया है वह चौंकाने वाला है। कई कॉलेजों में मात्र 10 से 15 प्रतिशत, ठीक है, मैंने 15 बोला है लेकिन कहीं के 10 परसेंट भी है, ठीक है, 10 से 15 प्रतिशत सीटों पर ही दाखिला हुई है, ठीक है। हालांकि सरकारी कॉलेजों की स्थिति थोड़ी बेहतर है, वहां नामांकन की संख्या अधिक है। जमशेदपुर के बीएड कॉलेजों में एडमिशन की बात करें तो यहाँ सबसे अधिक 59 नामांकन जमशेदपुर वुमेन्स यूनिवर्सिटी के शिक्षा संकाय में हुआ है। हालांकि यहाँ कुल सीट 200 है, 200 है, ठीक है, तो 200 के हिसाब से 59 का आधा हो जाएगा, वही परसेंटेज हो जाएगा, मतलब 30 परसेंट के आसपास। हालांकि यहाँ कुल सीटें 200 हैं। ऐसे में सीट के अनुपात में नामांकन का आंकड़ा बहुत कम है। इसके बाद जमशेदपुर कोऑपरेटिव कॉलेज में 55 सीट है, 55 सीटों पर नामांकन हुआ है, ये यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है, उसी को यहाँ पर रिपीट किया गया है, ठीक है, उसी के बारे में बताया गया है। चलिए, और आज आज मैं देख लेता हूँ और कुछ अपडेट होगा तो आप लोगों को जरूर बताऊंगा। आज मैं लाइव भी आऊँगा, कल नहीं आ पाया था, कल फेस्टिवल भी था तो मैं उसमें मैं बिजी हो गया था, ठीक है। दूसरे राउंड की counselling की तिथि तय अभी नहीं हुई है, लेकिन मुझे चांस है कि एक या दो अगस्त से, एक या दो अगस्त से, एक दो या तीन अगस्त के आसपास में आप लोग का सेकंड राउंड का counselling स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही कुछ अपडेट आएगा तो मैं जरूर आप लोग को बता बताऊंगा। लिखा हुआ कि दूसरे राउंड की counselling की तिथि तय नहीं है। जिन कॉलेजों में एडमिशन कम हुआ है वे सेकंड counselling का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। हालांकि जेसीईसीबी ने इसकी तिथि घोषित नहीं की है। कॉलेजों को पहली counselling के दौरान ही अच्छी खासी संख्या में नामांकन होने की उम्मीद थी, लेकिन यह पूरी नहीं हो सकी है। सेकंड counselling से संबंधित जानकारी के लिए जो भी स्टूडेंट्स हैं J C E C E B dot Jharkhand dot G O V dot in पर विजिट करें और वहां पर अपना आप लोग देख सकते हैं जो भी डिटेल है। जिनको अभी तक जिन्होंने अलॉटमेंट लेटर नहीं निकाला होगा या फिर किन्हीं को सी एम एल रैंक का स्कोर कार्ड निकालना है या कुछ भी किन्हीं को दिक्कत हो रहा है तो मुझे मैसेज कीजिएगा। अपना रोल नंबर, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या पासवर्ड जो भी डिटेल है आप भेज सकते हैं मुझे। मैं आप लोग का जो भी डिटेल है वो निकाल कर मैं आप, आपको आपके नंबर पर भेज दूंगा। किसी तरह का हेल्प चाहिए तो जरूर आप लोग बोलिएगा, ठीक है। Thank you everyone, God bless you.